एक तरफ है Pakistan की प्रीमियर Intelligence Agency ISI और दूसरी तरफ है India की Spy Agency RAW. जब इन दोनों एजेंसीज के स्पाई चीफ्स आपस में मिलते हैं तो एक किताब लिखी जाती है जिसका टाइटल है the Spy Chronicles, RAW, ISI and the illusion of peace. आज की वीडियो में हम इसी किताब पर बात करेंगे। Pakistan और India पिछले 75 सालों से ज्यादातर एक दूसरे से नाराज रहे हैं, जंगे लड़ते रहे हैं, एक दूसरे पर ब्लेम गेम करते रहे हैं। There is lack of political maturity at both sides. उखाड़ देंगे, पछाड़ देंगे, तबाह बर्बाद कर देंगे, इस तरह के एक्सप्रेशंस बहुत कॉमन है इन दोनों मुल्कों में। It's unfortunate, बड़ी बदकिस्मती की बात है कि ये दो इतनी बड़ी कौमों ने आपस में पीसफुली यानी अमन से रहना सीखा ही नहीं। इंडियंस के जहनों पर ISI सवार रहती है और हमारे जहनों पर इंडियन साजिश। लेकिन अम्यूजिंग बात यह है कि आज से कुछ साल पहले Pakistan के former ISI chief general Asad Durrani और India के RAW के चीफ A.S. Dulat ने कुछ मुलाकातें की बैंकॉक, इस्तांबुल और खटमंडू में। इन मुलाकातों में कुछ बहुत ही हैरान कुन बातें डिस्कस हुई। लिहाजा दोनों चीफ्स ने डिसाइड किया कि क्यों ना अपनी गपशप को एक किताब की शक्ल में तरतीब दिया जाए और उसका रिजल्ट है The Spy Chronicles. ये बुक बहुत ही मैच्योरिटी और सच्चाई के साथ लिखी गई है। दो फॉर्मर Spy Agencies के चीफ आपस में उन्होंने बहुत ही खुली डुली गपशप की है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बातों पर डिस्कोर्स किया है, मुकालमा किया है, गुफ्तगू की है और एक दूसरे से पॉइंट ब्लैंक सवालात भी किए हैं। आए डिस्कस करें कि किस तरह के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस किताब में डिस्कस हुए हैं। Some of them are very very important to understand. हमारा कॉमन बिलीफ यह है कि ISI और RAW आपस में हर वक्त लड़ते रहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ केसेस में ये लोग आपस में कोऑपरेट भी करते हैं, जैसे कि जनरल असद दुरानी के बेटे के केस में। हुआ कुछ यूं था कि जनरल दुरानी के बेटे जर्मनी में किसी कंपनी के साथ काम करते थे और वहां से ऑफिशियल विजिट पर कोची गए India में। उनको यह नहीं पता था कि India के रेगुलेशंस के मुताबिक अगर आप पाकिस्तानी पासपोर्ट होल्डर्स हैं तो आप उन्हीं जगहों पर जा सकते हैं जहां का आपके पास वीजा मौजूद है। लिहाजा उन्होंने फ्लाइट पकड़ी कोची से मुंबई की और मुंबई से उन्होंने वापस जाना था जर्मनी। मुंबई एयरपोर्ट से उनको धर लिया गया कि भाई किधर आप मुंबई पहुंचे पड़े हैं, आपको तो कोची में होना चाहिए। और वहीं जनरल असद दुरानी को पता लगा कि भाई मेरा बेटा तो फंस गया है। और सबसे पहली कॉल उन्होंने किसको की? अपने काउंटर पार्ट RAW एजेंसी के फॉर्मर चीफ A.S. Dulat को। दोनों की दोस्ती की इंतहा देखें कि दुलात साहब ने within a matter of few hours general Durrani के बेटे को India से बाहर फ्लाई करवा दिया। सो हर वक्त ये लोग लड़ते नहीं रहते, आपस में कोऑपरेशन भी है। This is a good point to start with. अब बढ़ते हैं कुछ और गंभीर और पॉइंट ब्लैंक सवालों की तरफ। आदित्य सिन्हा एक जर्नलिस्ट हैं जिन्होंने इन दोनों चीफ्स के साथ वक्त गुजारा, इनकी कम्युनिकेशन को रिकॉर्ड किया और इस किताब की शक्ल में पब्लिश किया। वो जनरल दुरानी की तरफ एक बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड स्टेटमेंट फेंकते हैं। He says कि लोग कहते हैं कि ISI Pakistan की डीप स्टेट है, असद दुर्रानी कहते हैं कि बहुत सी intelligence agencies को डीप स्टेट कहा जाता है। इसका मतलब है एक ऐसी एंटिटी, एक ऐसी एस्टैब्लिशमेंट जो पर्दे के पीछे रह के सारा मामला चलाती है। अमेरिका के अंदर भी डीप स्टेट है, जिसके पास बहुत पैसा है, मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है और ज्यूइश लॉबी है। इसके बाद वो बराक ओबामा और डोनाल्ड ट्रंप की भी एग्जांपल देती हैं कि किस तरीके से डीप स्टेट ने इन दोनों प्रेसिडेंट्स को सही तरीके से काम करने नहीं दिया। अच्छा, इसके बाद आदित्य सिन्हा एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल करते हैं। वो कहते हैं कि Pakistan की जो डीप स्टेट है उसी ने तो उसामा बिन लादेन को छुपा के रखा था। जनरल दुर्रानी रिस्पॉन्ड करते हैं कि किसी न किसी स्टेज पर ISI को शायद जरूर पता था और एक मुआहदे के तहत ही उन्होंने उसामा बिन लादेन को हैंड ओवर किया यूएस अथॉरिटीज की तरफ। शायद हम ही थे जिन्होंने अमरीकियों से कहा कि इसको ले जाओ और हम बोलेंगे कि हमें तो पता ही नहीं था। अमेरिका की मदद करना एक ऐसे शख्स को पकड़ने के लिए जिसको Pakistan में बहुत से लोग हीरो समझते हैं, Pakistan की गवर्नमेंट के लिए बहुत शर्मनाक हो सकता था। इस पर ए एस Dulat कहते हैं कि हमारी भी असेसमेंट यही है, उसामा बिन लादेन को Pakistan ने खुद यूएस को हैंड ओवर किया है। जिस पर असद दुर्रानी कहते हैं कि यह हमारे लिए बहुत ही मुश्किल सिचुएशन थी। इसके बाद ए एस Dulat ISI के बारे में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात कहते हैं। वो कहते हैं कि India में तो हमने कभी ये टर्म मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स सुना ही नहीं। अगर ISI की बात करें तो ये एक अजीम ऑर्गेनाइजेशन है। रिमेंबर, ये एक इंडियन RAW chief बात कर रहा है। अगर ये ग्रेट ना होती तो इसका India में हर वक्त जिक्र क्यों होता? India में जो भी गलत होता है उसका जिम्मा हम ISI को दे देते हैं। ये है तो बहुत कारामद, आप चाहे इसको डीप स्टेट कहें या स्टेट विद इन द स्टेट कहें, यानी कि रियासत के अंदर एक और रियासत। जितनी भी intelligence agencies हैं इनमें सबसे दिलचस्प ISI है। इसी मामले को लेकर ए एस Dulat एक और जगह इस किताब में कहते हैं कि जनरल साहब का ये कहना कि हमारे चीफ्स तजर्बेकार और प्रोफेशनल्स हैं, ये बड़ी ही दिलचस्प बात है। जबकि हमारा नजरिया ये है कि ISI तो एक अलग ही चीज है, इट्स समथिंग स्पेशल। इनके पास बहुत अथॉरिटी है और ये जो चाहे कर सकते हैं। अच्छा Book Buddies, एक बात तो साबित हो गई कि जब आप ये किताब पढ़ेंगे तो आपको बखूबी अंदाजा हो जाएगा कि इंडियंस जो हैं they are in awe of ISI। वो ISI से बहुत ही इंप्रेस्ड और इंस्पायर्ड हैं। इनफैक्ट कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि वो ISI से थोड़ा बहुत डरते भी हैं। ये है इंपैक्ट और रेपुटेशन हमारी intelligence एजेंसी की। इस वक्त Pakistan में जो भी पॉलिटिकल सिचुएशन हो, लेकिन back in the day ISI का जो इमेज था वो बहुत ही इंपैक्टफुल था। इसके बाद आदित्य सिन्हा एक और पॉइंट ब्लैंक सवाल फेंकता है। वो कहता है कि कौन सी एजेंसी बेहतर है, ISI या RAW? जिस पर ए एस Dulat कहते हैं कि ISI और RAW का कंपैरिजन करना दुरुस्त नहीं होगा क्योंकि ISI बहुत पुरानी है और RAW की उम्र सिर्फ 50 साल है। जनरल दुर्रानी कहते हैं कि आज से 10 साल पहले एक रेटिंग्स वेबसाइट जिसका नाम था स्मैशिंग लिस्ट, उसने दुनिया की टॉप intelligence agencies की एक लिस्ट इशू की। हैरान कुन तौर पर उस लिस्ट पर नंबर 1 ISI थी और उसके बाद थी मोसाद, सीआईए और बाकी की एजेंसीज। जाहिर सी बात है Pakistan में सब लोग खुश थे। मुझसे पूछा गया कि इसका क्राइटेरिया क्या है, जो मुझे मालूम नहीं था, लेकिन क्राइटेरिया देखने में सही लग रहा था।
एक तो था कि Pakistan को कितने ज्यादा खतरों का सामना है Pakistan के अंदर से और बाहर से, और दूसरा ये कि ISI के पास कितनी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं। एक जमाना था जब हमें सऊदी अरब और अमेरिका से फंड्स आते थे, लेकिन अब हमारा बजट बहुत टाइट होता है। इसके बाद भी आदित्य सिन्हा एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल पूछता है। वो कहता है कि ISI का India को लेके क्या फेलियर्स रहे हैं, वो कौन से इश्यूज हैं जिनमें वो नाकाम रहे हैं। और यही सवाल मैं ए एस Dulat से भी पूछूंगा Pakistan के हवाले से, जिस पर सबसे पहले ए एस Dulat रिस्पॉन्ड करते हैं और कहते हैं कि Pakistan को लेकर हमारी सबसे बड़ी नाकामी ये है कि हम किसी भी ISI ऑफिसर को अपने साथ काम करने के लिए कन्विंस नहीं कर सके। बाय the way, ये बहुत बड़ी बात है कहना, जिसका असल मकसद ये है कि हम किसी भी ISI के अफसर को आज तक खरीद नहीं सके। इसी सवाल के जवाब पे जनरल दुर्रानी कहते हैं कि ऑपरेशनल लेवल पर 1965 की जंग, हम ये बात कह सकते हैं कि हमारे पास अच्छी मालूमात थी कि इंडियन फौज किस तरीके से असेंबल्ड है, लेकिन हम इस इंफॉर्मेशन का फायदा नहीं उठा पाए। 1971 में जो मशरकी Pakistan यानी कि ईस्ट Pakistan पर जो अटैक हुआ, उसके बारे में भी ISI पता नहीं लगा पाई। और हमारी सबसे बड़ी नाकामी है कश्मीर में होने वाली बगावत। हमें पता ही नहीं था कि ये कितना अरसा चलेगी। मीडिया को लेकर भी हर वक्त ये बातचीत होती रहती है, ये चर्चा होती रहती है कि ये जो intelligence agencies हैं ये जर्नलिस्ट को खरीदती हैं, मीडिया हाउसेस को खरीदती हैं। इसके बारे में आदित्य सिन्हा सवाल करता है कि RAW और ISI मीडिया को कैसे इस्तेमाल करते हैं, जिस पर जनरल दुर्रानी कहते हैं कि एक चीज जो दोनों intelligence agencies में कॉमन है, मुश्तरक है, वो है मीडिया वॉर्स। ये दोनों एजेंसीज टीवी चैनल्स को पैसे देती हैं और इस बात का गुमान करती हैं कि ये टीवी चैनल्स इनके लिए काम करेंगे। पूरी दुनिया की intelligence agencies ऐसे ही सोचती हैं कि मीडिया को स्पॉन्सर करो, फंड करो नफ्सियाती जंग जीतने के लिए। इस किताब में कश्मीर के ऊपर 5 से 6 चैप्टर्स हैं, जिसमें इन दोनों चीफ्स ने बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया है कश्मीर सिचुएशन को, जिसकी बॉटम लाइन ये है, मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि कश्मीर का मसला कभी हल नहीं होगा, क्योंकि India में स्टेटस को बहुत स्ट्रांग है। और एक और वजह यह है कि दोनों मुल्कों के पास आज तक कोई तगड़ा स्टेट्समैन नहीं आया जो इस मामले को प्रॉपर तरीके से हल कर सके। ऑल्दो मुशर्रफ एरा में we came very close, लेकिन still the issue is unresolved. अब दोस्तों ये किताब तो बहुत जबरदस्त है और सबसे अच्छी बात यह है कि ये बड़ी ही ज्यादा मेंटल मैच्योरिटी के साथ लिखी गई है, जिसमें दो लोग आपस में बैठ के डिस्कोर्स कर रहे हैं। And that is what I think the need of the hour is. Europe कितना लड़ता रहा है आपस में, जर्मनी पोलैंड पर अटैक करता रहा है, यूके के ऊपर अटैक करता रहा है, रशिया भिड़ता रहा है इन लोगों के साथ, but now they have learn to coexist. इसी तरह Pakistan और India को भी पीसफुली रहना है अगर इन दोनों मुल्कों ने तरक्की करनी है। आपस में फजूल की enmity बढ़ा के ट्रेड को रोक के किसी का फायदा नहीं। इस इशू को लेके मेरी दोनों मुल्कों की गवर्नमेंट्स को एक एडवाइस है Pakistan को यह है कि India को लेके थोड़ा सा ब्रॉड सोचना शुरू करें, अपनी मेंटल वेवलेंथ को थोड़ा सा बढ़ाएं। अगर आप Pakistan को मुसलसल एक सिक्योरिटी स्टेट बना के रखेंगे, India के साथ बॉर्डर्स को हॉट रखेंगे, तो it won't help our cause. India के साथ टेंशन को कूल डाउन करें। कश्मीर को लेके मेरी एडवाइस ये है कि लाइन ऑफ कंट्रोल को ही बॉर्डर समझ लें। ना एक इंच हमें मिलने वाला है और ना एक इंच हम लेने देंगे India को। लिहाजा we need to learn to coexist. इसके अलावा जो छोटे छोटे हमारे मसले हैं उनके ऊपर प्रोग्रेस करें स्टेडीली, अपनी ट्रेड ओपन करें, दोनों मुल्कों में कम्युनिकेशन को बढ़ाएं, ट्रैवल को बढ़ाएं, टूरिज्म को बढ़ाएं, अपने मामलात को दुरुस्त करें। जापान ने साउथ कोरिया के साथ नहीं बना ली, चाइना और यूएसए कितना लड़ते फिर रहे हैं, बट they have learned कि आजकल की जो मॉडर्न नॉलेज इकोनॉमी है इसमें अगर आप आपस में कोऑपरेट करेंगे तभी आप प्रोग्रेस कर पाएंगे। India को मेरी ये एडवाइस है कि Pakistan को लेके ना थोड़ा सा मेच्योरिटी के साथ सोचना शुरू करें। यहां पर हर कोई टेररिस्ट नहीं है, यहां पर भी पढ़े लिखे लोग हैं, यहां पर भी इंटेलेक्चुअल्स हैं, यहां पर भी जो आम आवाम है वो India के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहती है। So when it comes to Pakistan, अपने मिजाज को भी थोड़ा सा कूल डाउन करें। The need of the hour is कि ये दोनों मुल्क इतने बड़े हैं, इतनी ज्यादा आबादी है कि हमने वेलफेयर देखना है जनरल पब्लिक का। अगर हम ऐसा सोच पाएंगे तभी India और Pakistan की अवाम प्रॉस्पर कर पाएगी। और हमारी गवर्नमेंट्स में अगर कोई पक्का और अच्छा स्टेट्समैन आ गया तो वो दिन दूर नहीं जब हम लोग नाश्ता किया करेंगे लाहौर में और दोपहर के खाने के लिए जाएंगे पुरानी दिल्ली के परांठे वाली गली में। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक बटन जरूर प्रेस कीजिएगा। Until next time, goodbye.